हिमाचल में कुछ दिन अच्छी धूप खिलने के बाद आज यानि रविवार को मौसम कुछ बिगड गया है आस्मान में एक एक बादल चा गए हैं शिमला में भी मौसम मिला जुला है बादल भी है और धूप भी है कांग्रा में भी बादल चाय होए है बतादें कि मौसम विग्यान केंद्र शिमला के पूर्वा नुमान के अनुसार हिमाचल में सुमवार से मौसम बिगड सकता है एक दो स्थानों पर बारिश और बर्फपारी की संभावना है 14 मार्च तक मौसम खराब रहने का नुमान जताया गया है 12 और 13 मार्च को एक दो स्थानों पर गरच के साथ बिशली गितने की संभावना को लेकर येलो अलट जारी किया गया है हिमाचल में प्रिवान सून सीजन की बात करें तो एक मार्च 2024 से 10 मार्च 2024 तक सभी जिलों में अच्छी बारिश हुई है बिलासपूर में समान्य से 244, चंबा में 106, हमिरपूर में 179, कांगडा में 116, किनौर में 145, कुलू में 260, लाहुलस्पिती में 173, बंडी में 190, शिमला में 224, सिरमौर में 422, सोलन में 107 और उना में 113 फीस्ति अधिक बारिश रिकॉर्ड की गई है हिमाचुल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News, चॉइस ओफ हिमाचुल के साथ